जो सफ़र की शुरुआत करते हैं, वो मंजिल को पार करते हैं। एक बार चलने का हौसला तो रखो, मुसाफिरों का तो रास्ते भी इंतज़ार करते हैं। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 21 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलता रहे। इस वीडियो से आपको हेल्प मिले तो इस वीडियो को लाइक करके मोटिवेट करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें जितने भी आपके फ्रेंड्स तैयारी करें ताकि उनकी हेल्प हो सके। और दोस्तों एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, इसलिए वीडियो को स्किप ना करते हुए लास्ट तक जरूर देखा करिए। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है ये 20 दिसंबर को, यानी कि ऑप्शन भी इसका करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दें दोस्तों कि इस दिन का उद्देश्य क्या है, लोगों को गरीबी, भूख और बीमारी को खत्म करने की दिशा में काम करने के लिए एकजुटता के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना, ठीक है, जागृत करना। और इस दिन का उद्देश्य सरकारों को अंतर्राष्ट्रीय समझौतों पर अपनी प्रतिबद्धताओं को सामना, सम्मान को दोहराना भी है, ठीक है। तो प्रतिवर्ष मानव एकता दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है प्रतिवर्ष 20 दिसंबर को। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसानों के कल्याण के लिए असम सरकार ने कितनी योजना घोषित की है? दोस्तों किसानों के कल्याण के लिए असम सरकार ने तीन योजना घोषणा की है, ठीक है, तीन योजनाओं की घोषणा की है, ऑप्शन बी। ये तीन योजनाएं हैं असम के किसानों के लिए ऋण सब्सिडी योजना, असम के किसानों के लिए ब्याज राहत योजना और असम किसानों के लिए प्रोत्साहन योजना। तीन योजना याद रखिएगा, सब्सिडी, ठीक है, किसानों के लिए ऋण सब्सिडी योजना और ब्याज राहत योजना और किसानों के लिए प्रोत्साहन योजना, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों कि इसमें जो है ऋण सब्सिडी योजना में किसानों द्वारा बैंकों से लिए गए ऋण और उनके द्वारा चुकाई गई राशि का 25% धनराशि की राज्य सरकार द्वारा प्रतिपूर्ति की जाएगी, ठीक है, 25% धनराशि का राज्य सरकार द्वारा इसमें प्रतिपूर्ति की जाएगी, ठीक है। तो असम सरकार ने कितनी योजना घोषित की है किसानों के लिए? तीन योजनाएं। दोस्तों यहाँ पे असम की बात हो रही है तो बता दें कि असम के कैपिटल है दिसपुर, वर्तमान में असम के गवर्नर हैं जगदीश मुखी और सीएम है सर्बानंद सोनोवाल। दोस्तों एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, किस राज्य का नृत्य बिहू है? तो बिहू दोस्तों प्रसिद्ध जो है असम का नृत्य है, याद रखिएगा, ठीक है। और एक क्वेश्चन बार बार SSC RAILWAY एग्जाम पूछा जाता है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो स्थित है असम में। और दोस्तों काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान फेमस है एक सींग वाले गेंडे के लिए, ठीक है, एक सींग वाला गेंडा किस उस काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। तो ये एग्जाम में पूछा जाता है, इतने पॉइंट आप जरूर याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, केंद्र सरकार ने भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन लागू किया? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी 356। देखिए दोस्तों, केंद्र सरकार ने 20 दिसंबर को जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया। आपको बता दें दोस्तों कि पहली बार 1986 में जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन लगाया गया था। ठीक है, कब लगाया गया था? 1986 में, और जबकि इसे 1996 में दूसरी बार लगाया गया था, ठीक है, उन्नीस सौ छियानवे में। आपको बता दें कि राष्ट्रपति शासन उस राज्य पर भारतीय संविधान के अनुच्छेद 356 को लागू करता है जहां संवैधानिक, संवैधानिक मशीनरी चलाने में असमर्थ हो जाता है। ठीक है, राष्ट्रपति राज्य विधानसभा को भंग कर देंगे। ठीक है, तो याद रखिएगा 356 के तहत, आर्टिकल 356 के तहत। और राज्य जम्मू कश्मीर के वर्तमान में गवर्नर कौन है? सत्यपाल मलिक। जरूर याद रखिएगा, काफ़ी चर्चित हैं। ठीक है, सत्यपाल मलिक। अगला क्वेश्चन है, द्विजिंग महोत्सव का तीसरा संस्करण कहाँ किया गया, कहाँ आयोजित किया जाएगा ये? दोस्तों द्विजिंग महोत्सव का तीसरा संस्करण आयोजित किया जाएगा असम में, ऑप्शन सी। ठीक है, देखिए दोस्तों, असम सरकार की एक नदी पर्यटन परियोजना है और ये बारह दिवसीय द्विजिंग महोत्सव का तीसरा संस्करण असम के चिरांग जिले में 27 दिसंबर से शुरू होगा। ठीक है, बारह दिवसीय ये। द्विजिंग का अर्थ है दोस्तों नदी का तट है और यह महोत्सव एक एई नदी के आसपास के क्षेत्रों को कवर करेगा। आपको बता दें कि ब्रह्मपुत्र नदी से मिलने से पहले एई नदी भूटान के हिमालय से निकलती है, जो चिरांग और बोगाईवांग जिले के माध्यम से बहती है। ठीक है, एई नदी ये आप याद रखिएगा। ठीक है, एई नदी के आसपास लगेगा ये द्विजिंग महोत्सव जो कि बारह दिवसीय चलता है, इसका आयोजन किया जाएगा असम के चिरांग जिले में। ये सत्ताईस दिसंबर शुरू होगा, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे तेज ट्रेन ट्रेन एट्टीन उनतीस दिसंबर दो अठारह को कहाँ से प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा ध्वजांकित किया जाएगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वाराणसी से। ठीक है, वाराणसी। भारत की दोस्तों सबसे तेज ट्रेन है ट्रेन एट्टीन को उनतीस दिसंबर दो अठारह को वाराणसी से प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा ध्वजांकित किया जाएगा। यह देश की पहली इंजन इंजन रहित ट्रेन है जो शताब्दी ट्रेनों को प्रस्थापित करेगी, ठीक है, प्रतिस्थापित करेगी। और ये दिल्ली और वाराणसी के बीच संचालित की जाएगी। कहाँ से कहाँ? दिल्ली और वाराणसी के बीच। इसका निर्माण एकीकृत कोच फैक्ट्री चेन्नई द्वारा किया गया था। आपको बता दें कि यह एक परीक्षण के दौरान 180 किलोमीटर से अधिक की गति पर पहुंचकर भारत की सबसे तेज ट्रेन बनी है। तो ये जरूर याद रखिएगा आपके आगामी एग्जाम्स के लिए एक इम्पोर्टेंट फैक्ट, भारत की सबसे तेज ट्रेन कौन सी है? ट्रेन 18। ठीक है, ट्रेन 18 इसका नाम याद रखिएगा। ये कहाँ से कहाँ तक चलेगी? दिल्ली और वाराणसी के बीच संचालित की जाएगी। ठीक है, इसको मोदी जी द्वारा ध्वजांकित किया जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वाराणसी से।
हमारा अगला क्वेश्चन है, राज्य के महानिदेशक और पुलिस महानिरीक्षक का अखिल भारतीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा दोस्तों गुजरात में, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, राज्य के महानिदेशकों और पुलिस महानिरीक्षकों का अखिल भारतीय वार्षिक सम्मेलन गुजरात में 20 से 22 दिसंबर 2018 तक आयोजित किया जाएगा। यह सम्मेलन जो भारत के केंद्रीय गृह मंत्री, होम मिनिस्टर हैं, राजनाथ सिंह की उपस्थिति में आयोजित किया जाएगा। आपको बता दें कि इस वार्षिक सम्मेलन का एजेंडा जम्मू कश्मीर में आतंकवाद, सीमा पार आतंकवाद और युवाओं को कट्टर कट्टरपंथी बनाने का प्रयास इसमें जो है किया जाएगा। ठीक है, इसमें तो याद रखिएगा, राज्य के महानिदेशक और पुलिस महानिरीक्षक का अखिल भारतीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? ये किया जाएगा गुजरात में। ठीक है, और ये सम्मेलन केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह की उपस्थिति में आयोजित किया जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है हमारा, स्टार्टअप रैंकिंग 2018 पर राष्ट्रीय रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला राज्य के रूप में उभरा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन है गुजरात। ठीक है, ऑप्शन ए गुजरात। देखो दोस्तों, 20 दिसंबर 2018 को वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, औद्योगिक नीति और संवर्धन विभाग ने राज्यों की स्टार्टअप रैंकिंग 2018 पर एक रिपोर्ट का अनावरण किया है और गुजरात स्टार्टअप रैंकिंग 2018 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य के रूप में उभरा है। ठीक है, याद रखिएगा, 85 परसेंट से अधिक के स्कोर के साथ कर्नाटक, केरल, ओडिशा और राजस्थान को शीर्ष प्रदर्शकों के रूप में चुना गया है। ठीक है, तो स्टार्टअप रैंकिंग 2018 पर राष्ट्रीय रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य सबसे सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला राज्य के रूप में उभरा है? ये उभरा है गुजरात। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, जनवरी 2019 में कौन केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में कार्य करेंगे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी प्रणव कुमार दास। आपको बता दें दोस्तों कि एक जनवरी 2019 से भारत सरकार ने प्रणव कुमार दास को सीबीआईसी यानी केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष का नियुक्त किया है। जो वर्तमान में अध्यक्ष है दोस्तों एस रमेश। एस रमेश आपको बता दें कि ये इकतीस दिसंबर दो अठारह को सेवानिवृत्त होंगे। ठीक है, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड वित्त मंत्रालय के तहत शीर्ष अप्रत्यक्ष कर नीति बनाने वाला निकाय है। सीबीआईसी में छह सदस्य होते हैं और इसका नेतृत्व एक अध्यक्ष द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस से भारत सरकार ने प्रणव कुमार दास को सीबीआईसी का अध्यक्ष नियुक्त किया है। ठीक है, तो ये हो जाएगा प्रणव कुमार दास ऑप्शन डी। संयुक्त राज्य अमेरिका भारत, भारत संयुक्त राज्य अमेरिका में भारत के नए राजदूत कौन बने?
तो दोस्तों आपको बता दें संयुक्त राज्य अमेरिका में भारत के नए राजदूत बने हैं हर्षवर्धन श्रृंगला, ऑप्शन ए। ठीक है, 20 दिसंबर 2018 को हर्षवर्धन श्रृंगला को संयुक्त राज्य अमेरिका में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। बता दें दोस्तों कि उन्नीस सौ चौरासी बैच के भारतीय विदेश सेवा के राजनयिक हर्षवर्धन श्रृंगला नवजोत सरना का, का स्थान लेंगे। ठीक है, नवजोत सरना का। आपको बता दें दोस्तों वर्तमान में बांग्लादेश में भारतीय उच्चायुक्त के रूप में कार्यरत हैं। ठीक है, हर्षवर्धन श्रृंगला। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। यूएसए में संयुक्त राज्य अमेरिका में भारत के नए राजदूत कौन होंगे अब? हर्षवर्धन श्रृंगला। किसका स्थान लेंगे? ये नवजोत सरना का। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था किसे फिक्की का नया उपाध्यक्ष बनाया गया है। दोस्तों फिक्की का नया उपाध्यक्ष बनाया गया था, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उदय शंकर को। ठीक है, सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल के आज का क्वेश्चन क्या है हमारा, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। 2018 के लिए पेटा इंडिया की पर्सन ऑफ the year किसे नामित किया गया, किस अभिनेत्री को नामित किया गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसका आंसर आप लोग जरूर लिखिएगा। और साथ ही साथ यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, जरूर देख लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है दोस्तों। और डेली आप मॉर्निंग में पंद्रह मिनट का समय निकाल कर करंट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें, हर एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks a lot for watching. जय हिंद, जय भारत।